Hello everyone, UP के सबी स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी खुशकवरी है, क्योंकि UP के अंदर 2018 के बाद ये बहुत बड़ी वेकेंसी है, जिसमें बहुत सारे पद है, तो आज अपन इस वेकेंसी के बारे में जानने वाले हैं, तो आई है अपन शुरू करते हैं इस वीडियो को, तो सबसे पहले अपन बात करें, क्रशी निदे से क्रशी विवाग उत्तरप्रदेश के द्वारा ये वेकेंसी जारी की गई है, और इस वेकेंसी का नाम है प्राविदिक सायक ग्रूप C, जिसको अपन AGTA के नाम से जानते हैं, ये आपके वेकेंसी है, और इस वेकेंसी का ग्रेड पे है, वो 2400 ग्रेड पे वेकेंसी है, और अगर इसके टोटल पदों की बात करें, तो 3446 पद हैं, लग बग 3500 पद हैं, वो इस वेकेंसी के अंदर हैं, जिनकी अलग-अलग अपन श्रेणी के अकॉर्डिंग बात करते हैं, तो अगर आप जनरल केटेगरी की बात करें, तो इसमें 1813 पद हैं, और अगर अपन SC की बात करें, तो 509 पद हैं, दूसरा इसके अंदर ST के टेगरी की में 151 पद हैं, और अन्य पिछड़ा वर्ग, जिसे अपन OBC के नाम से जानते हैं, जिसमें 629 पद हैं, और आठिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए, जिसे EWS काटेगरी कहते हैं, इसमें 344 पद हैं, तो टोटल ये पद हैं, आपके 3446 पद हैं, और इस वेकेंसी के लिए, इलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अगर बात करते हैं, तो इस एक्जाम के लिए, आप UPPAT का एक्जाम जो है, वो आपके होना चाहिए क्लियर, UPPAT का एक् Graduation कर रखी है, जिन्होंने B.S.C. पास कर रखी है, उन सभी स्टूडेंट्स जो Agriculture से B.S.C. है, या फिर जो Horticulture से B.S.C. है, या फिर जो Home Science के स्टूडेंट है, जिन्होंने B.S.C. कर रखी है, वो सभी स्टूडेंट्स हैं, वो इस एक्जाम के लिए apply कर सकते हैं, जानकार अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज्यादा ज्यादा शेयर करें लाइक करें और इसी तरह की नई वीडियो जानने के लिए इसकी डिटेल में जानकरी जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू